Hello students, how are you? Today we will read and do exercise of lesson 3, class 3rd, Walking with Grandpa. Uh, lesson name is Walking with Grandpa. तो let's read. ये lesson है और इस lesson में आपको एक पिक्चर दिखाई दे रही होगी। एक छोटी बच्ची के साथ एक बुजुर्ग व्यक्ति चल रहे हैं सड़क पर और अंदाज़ा लगाइए कि ये कौन हो सकते हैं। ये इनके दादाजी हैं। जैसे आपके भी परिवार में आपके दादा दादी होंगे तो आप उनके साथ घूमते भी होंगे, आप उनके साथ खेत में जाते होंगे या आप उनकी हेल्प भी करते होंगे, क्योंकि जब बुज़ुर्ग हो जाते हैं तो कुछ काम ऐसे होते हैं जिनमें उनको दूसरों की हेल्प की ज़रूरत पड़ती है। तो क्या आप अपने दादा दादी की हेल्प करते हैं? अगर करते हैं तो ये बहुत अच्छी बात है। और नेक्स्ट जो है हम, हम इस lesson को अब रीड करना स्टार्ट कर देते हैं। तो मैंने इस lesson को ऐसे इसके टेक्स्ट को लिख लिया है। तो अब हम पढ़ते हैं walking with grandpa. Walking with grandpa. I like to walk with grandpa. His steps are short like mine. He doesn't say now hurry up. He always takes his time. Most people have to hurry. They do not stop and see. I am glad that God made him unrushed and young like me. Rodney O'Hard, ये इसके पोइट हैं रॉडने ओहार्ड। अब मैंने इसको रीड किया। अब हम इसके एक एक लाइन का मीनिंग समझते हैं क्या है। walking with grandpa का मतलब है दादाजी के साथ चलना। I like to walk with grandpa. I मैं, लाइक पसंद करता हूँ या अच्छा लगता है, टू वॉक चलना, विद ग्रैंडपा कि मुझे दादाजी के साथ चलना अच्छा लगता है। His steps, his उसके, स्टेप्स कदम, आर हैं, शॉर्ट छोटे, लाइक जैसे, माइन मेरे, उनके कदम मेरे कदमों की तरह ही छोटे हैं, क्योंकि छोटे बच्चों के कदम भी जो होते हैं वो छोटे होते हैं। और तो द-, जब बुजुर्ग व्यक्ति हो जाता है उसके कदम भी फिर वो ज़्यादा लंबी लंबे कदम नहीं रख पाता, क्योंकि संतुलन नहीं रहता शरीर का, तो इसलिए वो बुजुर्ग व्यक्ति भी छोटे-छोटे कदम ही रख के चलता है। तो इसलिए ये जो बच्चा है ये क्या कह रहा है, his steps are short like mine, उनके कदम भी मेरी तरह ही छोटे हैं।
He doesn't say now hurry up. He doesn't say now hurry up. वे कभी नहीं कहते। He doesn't say, वह नहीं कहते। क्या नहीं कहते? Now hurry up, के जल्दी करो। हरी मैंने जल्दी, हरी अप मीन्स जल्दी। कि दादाजी कभी नहीं कहते कि भाई जल्दी जल्दी चलो। क्यों? क्योंकि दादाजी स्वयं भी धीरे धीरे ही चलते हैं। He always takes his time. He always, always means हमेशा, टेक्स लेते हैं, his time उन समय लेते हैं, किस चीज़ में? चलने में, यानी कि वो धीरे धीरे चलते हैं। इस लाइन का मीनिंग क्या है कि वे चलने में समय लेते हैं, यानी धीरे धीरे चलते हैं। नेक्स्ट लाइन क्या है? Most people have to hurry. Most माने ज़्यादातर, पीपल मीन्स लोग, हैव टू हरी जल्दी में होते हैं। ज़्यादातर लोग जल्दी जल्दी चलते हैं, क्योंकि जो यंग होते हैं, नौजवान होते हैं, तो वो जल्दी चलते हैं। They do not stop and see. They do not stop and see. Way stop means रुकना, सी मैंने देखना, दे मीन्स वे, वे रुकते नहीं हैं और देखते नहीं हैं। क्या नहीं देखते? कि उनके साथ कोई छोटा बच्चा जब चलता है तो वो फिर भी तेज़ी से चलते हैं और वे हमारी, एक तरह से बच्चा क्या कह रहा है कि वे हमारी परवाह नहीं करते। I am glad, glad means खुश, प्रसन्न। मैं खुश हूँ दैट गॉड मेड हिम, कि परमात्मा ने उनको बनाया। कैसा बनाया उनको? उनको मतलब किसको? दादाजी को, क्योंकि यहाँ बात दादाजी की हो रही थी। तो बच्चा किस लिए खुश है कि परमात्मा ने उनको बनाया, कैसा बनाया, ये लास्ट लाइन में आया। अनरस्ड, कि जो बिल्कुल भी रस्ट का मीनिंग होता है जो जल्दबाजी में हो, और अनरस्ड जिसे जल्दबाजी ना हो। एंड यंग लाइक मी, और मेरी तरह छोटा बच्चा, यानी कि मेरी तरह एक तरह से बच्चा बनाया उनको। बच्चे, क्योंकि बुजुर्ग जो हैं वो बच्चों की तरह हो जाते हैं, उनको भी बच्चों की तरह ही इमोशंस उनकी हो जाती है। तो इस पोएम में पोइट ने क्या बताया कि बुजुर्ग जो हैं वो बच्चों की तरह हो जाते हैं, वीक हो जाते हैं, कदम छोटे हो जाते हैं, और छोटे बच्चों के साथ ही वो बड़े खुश होते हैं और छोटे बच्चे उनके साथ खुश होते हैं। तो इस पोएम में एक छोटी सी पोएम है और ये हमें सिखाती है कि हमें अपने बुज़ुर्गों का रिस्पेक्ट करना चाहिए। अब इस लेसन के हम एक्सरसाइज करते हैं। एक्सरसाइज में क्या है?
Answer the following questions. Answer the following questions. Answer means होता है उत्तर देना। फॉलोइंग मैंने जो दिए गए क्वेश्चन है, प्रश्न है, उनके आपने आंसर देना है। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, question one is why does grandpa walk slowly. Why does, why means क्यों, grandpa walk slowly, slowly means धीरे, कि दादाजी धीरे क्यों चलते हैं। अब आप सोचो बुजुर्ग धीरे क्यों चलते होंगे? Because he is old so he walks slowly. Because, because means होता है क्योंकि, he is old, old means बूढ़े, वो बूढ़े हैं, सो, सो मीन्स इसलिए, ही वॉक्स स्लोली, वो इसलिए धीरे चलते हैं। Pick out the words that describe grandpa and write them. Unrushed, ये लास्ट, लास्ट में आया था अनरस्ट, कि जिसको जल्दी ना हो, उतावलापन ना हो, जिनमें शॉर्ट स्टेप्स और छोटे कदम हो। ये कुछ और वर्ड्स भी आप अगर इसमें सर्च कर पाए तो उसको आप ज़रूर लिखें। मैंने आपके लिए दो ही लिखे हैं, कुछ आपके लिए काम छोड़ा है। Why does the child not like to walk with other people? Why does the child, why means क्यों, द चाइल्ड नॉट लाइक, बच्चे को पसंद नहीं क्या, वॉक विद अदर पीपल, लोगों, दूसरे लोगों के साथ चलना बच्चे को पसंद क्यों नहीं है। वो बताया था उसने कि दूसरे लोग क्या होते हैं, जल्दबाजी में होते हैं। Other people are always in a hurry, other people are always in a hurry, hurry means जल्द, जल्दबाजी में होते हैं, कि दूसरे पीपल हमेशा जल्दबाजी में होते हैं। Is the child happy to walk with grandpa? Is the child happy to walk with grandpa? क्या बच्चा दादाजी के साथ चलने से खुश है? वाई और वाई नॉट, क्यों है और क्यों नहीं है। अगर आपका आंसर है यस है तो क्यों है, नहीं है तो क्यों है, ये आपने बताना है। तो हमारा आंसर आपको पता है क्योंकि पोएम में आया कि बच्चे को अपने दादाजी के साथ चलना पसंद है, तो हम क्या लिखेंगे, yes the child is happy to walk with grandpa because grandpa walks like the child. Because क्योंकि ग्रैंडपा वॉक्स, वॉक्स मैंने चलते हैं, लाइक द चाइल्ड बच्चे की तरह। हाँ, बच्चे को दादाजी के साथ चलना पसंद है क्योंकि दादाजी बच्चों की तरह ही चलते हैं। तो ये हमारे चार Question-Answer हुए। अब नेक्स्ट स्टेप क्या है देखते हैं।
List the member of members of your family in the circle given below, one has been done for you. ये इसमें डन था, यानी कि फैमिली में कौन-कौन है, आपकी फैमिली में कौन-कौन है, ये इसमें आपने लिखना है। तो ग्रैंड फादर यानी कि दादाजी, ग्रैंड मदर दादी जी, फादर पिताजी, मदर माताजी, और ये मैंने एक बच्चे का नाम लिख दिया। आपने अपना नाम लिखना है जो आपका नाम है। और अगर आपकी फैमिली में और लोग हैं, इसके अलावा आपका ब्रदर है, तो आप यहाँ एक ऐसे सर्कल बनाएं और उसमें उसका नाम लिखें। तो आपने इस तरीके से करना है। अगर आपके यहाँ दादा दादी जी हैं तो यहाँ ग्रैंड मदर लिखा है, अगर नहीं है तो आप इस कॉलम में अपने पिताजी या माताजी का नाम लिख सकते हैं। दादाजी हैं तो ठीक है, नहीं तो आप यहाँ भी अपने माता या पिता में से एक का लिख सकते हैं। यानी कि जो आपके परिवार में है उन्हीं लोगों को आपने लिखना है। तो ये आपका इस तरह से lesson 3 जो है कंप्लीट होता है। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसको चैनल को सब्सक्राइब, सब्सक्राइब कर लेना, ताकि आपको जब भी मैं कोई वीडियो बनाऊं आपके पास सबसे पहले उसका नोटिफिकेशन जारी हो जाए। लाइक करें और कमेंट करके बताएं कि कैसी लगी और कहाँ इसमें आपको और किस तरह की वीडियो चाहिए। तो इसके लिए आज के लिए बस इतना ही। Thank you. जय हिंद।